हाई फ्रेंड्स वेल्कम टू आर्या केरियर अकेडमी आज हम लोग छेसल 20 मार्च का सकेंड शिफ्ट का पेपर डिसकस करेंगे और अगर अभी तक आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब और शेयर नहीं किये हैं तो प्लीज सब्सक्राइब और शेयर कर लिजिए और बेल आइकन दवाना नहीं भूलिए ताकि कोई भी वीडियो आप लोग को हम लोग डालते हैं तो आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे हैं चले देखते हैं कोस्चन आज का सबसे पहला कोस्चन था हूँ फॉन्डेड मुगल इंपार तो मुगल इंपार कौन किया है तो वह है बाबर यह वो सुल्तान इबराहिम लोधी के साथ हूँ था के लड़ा है बेटल अफ खानवा 1527 में हो था बाबर और राना संगा के बीच में बीच में हुआ था बैटल ऑफ चंधेरी 1528 में चंधेरी चंधेरी के राजा से वा था बैटलो अफ घांगरा ती कंग यह ऐ अफगान और कंट्री का हम अभी तक वीडियो डाल चुके हैं और अगर आप पीछे वीडियो नहीं देख रहे हैं भुटान से रिलेटेड तीन चार कोशन आ चुका है जिसमें हम पूड़ा पूड़ा डीटेल बताएं यह पहले भी बता चुके हैं कि इसका ट्री नेशनल ट्री कौन सा है अगर आप पीछे का वीडियो नहीं देखे हैं तो प्लीज एक वाड़ जा कर पीछे का वीडियो देखें तो आज कोशन आ है कि नेशनल ट्री कौन है तो साइप्रस है और अब देख लिजे और भी चीज देख लिजे भुटान से रिलेग इसका नेशनल बड्ड कौन है र कि जोंगा ठीक है next question देखते हैं एक numerical आया है initial velocity 15 दिया हुआ है acceleration दिया हुआ है time दिया हुआ है और displacement दिया हुआ है यह लगतार 8 से 10 बर यह question आ चुका है पिछले वीडियो में भी हम इस formula पर based question आया था आज s ब्राबर ut प्लस half 80 पर square पर आया है और कल आया था u square बराबर v square बराबर u square प्लस 2as पर तो यह पांचो फर्मूला दिये हैं इसको देख लिज़े कि हर दिन इसमें एक एक से repeat हो रहा है तो देखे इसका answer कैसे निकालेंगे u कितना दिया हुआ है 15 दिया हुआ है टी कितना दिया हुआ छे हाफ एसलेरेशन कितना दिया हुआ है चार और time कितना दिया हुआ छे तो 36 एक कट गया 92 दू 162 मीटर एंसर हो गया तो आप यह सारे फर्मूले को याद कर लिजिए नेक्स्ट कोश्चन देखते हैं इसका option मेरे पास नहीं है अगर आपके पास अदिक कोश्चन का option है तो आप option भेजिए उसके अनुसार इसका answer मारेंगे और अगर किसी के पास इसका प्रोपर question यह question क्या पुछा गया है तो उस question को comment box में डालिए चलिए next question देखते हैं Indian constitution, custodian किसको बुला जाता है तो यह Supreme Court को बुला जाता है यह भी SSC का previous year question है देखे एक question monopoly से आया है तो monopoly से question जो आया है इसको क्या monopoly से question क्या यह तो नहीं पता है मगर monopoly होता क्या है जा single supplier होता है rate of change of energy is called power यह भी question पहले आ चुका है इसी साल CHSL 2018 में फिर से इसको repeat किया गया है powerful question को देखे बायोस का full form क्या होता है basic input output system देखे next question देखते हैं इंडिया second largest river कौन सा है तो पहला तो गंगा है दूसरा गोदाबरी है next question है good source of vitamin D तो vitamin D का दो good source होता है एक sunlight और दूसरा होता है fish wild तो जो भी option में होगा उसके अनुसार आप इसका answer टिकलर आ सकते हैं who is the prime minister of Bangladesh अगर पीछे का video देखे होंगे तो यह पहले भी हम बता चुके हैं इससे related question आया था बंगलादेश तो वहां पर हम सारा discuss किये थे कि कौन प्राइम मिनिस्टर है प्रेसिडेंट कौन है और या speaker कौन है देखे आज फीर से उस question को repeat किया गया कि प्राइम मिनिस्टर कौन है बंगलादेश का तो यह है से खसीना और बंगलादेश में अभी तक दो उमेन प्राइम मिनिस्टर बन चुकी है से खसीना और खिल्डेजा जिया इन दोनों को बंगलादेश में बैटलिंग बेगम बोले जाता है यह भी हो सकता है कि बंगलादेश में बैटलिंग बेगम किसको बोले जाता सकता है यह दोनों का option होगा यह दोनों का कोई भी option में देखते हैं चले थैंक्यू for watching subscribe अगर आपके पास कोई question है तो आप प्लीज मेरे comment box